लगभग हर घर में जिसमें पूजा होती है वहाँ शिवलिंग जरूर होगा पूजा स्थल पर। अगर घर के मंदिर में शिवलिंग रखते हैं तो इसके नियम को जानना जरूरी है। शिवलिंग की पूजा का विशेष महत्व बताया गया है शिव पुराण में। नियम जाने बगैर शिवलिंग को घर के मंदिर में रखने से सकारात्मक प्रभाव कम पड़ता है। आइए मिलकर जानते हैं उन नियमों के बारे में। घर के मंदिर में कभी भी बड़ा शिवलिंग नहीं रखना चाहिए। इसका आकार आपके हाथ के अंगूठे के ऊपर वाले पोर से ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। यदि घर के मंदिर में शिवलिंग रखा है तो शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा ना करें, लेकिन हर दिन नियम से पूजा और अभिषेक जरूर करें शिवलिंग का। घर के मंदिर में एक से ज़्यादा शिवलिंग नहीं रखना चाहिए। यदि घर में धातु का शिवलिंग है तो सिर्फ चांदी या सोने या तांबे का बना होना चाहिए। अगर इस पर एक नाग लिपटा रहे तो और भी बढ़िया है। नर्मदा नदी के पत्थर से बना शिवलिंग बहुत शुभ माना गया है। इसके अलावा पारद शिवलिंग को घर में रखना, puja path करना अति शुभ माना गया है। शिवलिंग हो या शिव जी की कोई भी अन्य तस्वीर, हमेशा याद रखें कि शिव जी पर केतकी के फूल, तुलसी, सिंदूर और हल्दी कभी ना चढ़ाएं। शिवलिंग को हमेशा पूजा स्थान पर ही रखना चाहिए। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।